अक्सर हमें से अधिकता लोग कान की गंदिगी या फिर खुजली से परशान रहते हैं जिस वज़े से हम अपने कान के अंदर माचिस की तिली, गाड़ी की चाबी या फिर पैन और पैंसिल से अपने कान को साफ करने लगते हैं जिससे हमारे कान में कई दिक़्ते पैदा हो सकती है। अगर आप भी अपने कान के अंदर माचिस की तिली, गाड़ी की चाबी या फिर कोई भी चीज डाल रहे हैं तो आप अपने लिए खत्रा मोल ले रहे हैं। इसमें कौन-कौन सी दिक्कते आपके कान में पैदा हो सकती है तो हम आपको इस खबर मताते हैं। जिसमें कान का पर्दा फटने का डर रहता है, कान में इंफेक्शन का खत्रा बढ़ जाता है, हमेशा कान में दर्द उठता है, कभी कभी बिल्कुल भी सुनाई नहीं दे सकता है। अगर आप भी अपने कान को साफ करते समय इन सभी चीजों का प्रियोग कर रहे हैं, तो आप अपने लिए खत्रा मोल ले रहे हैं। इसको लेकर हमने जिलर स्पताल के ENT सर्जन डॉक्टर हरीश्चन गरकोटी से खास बात्चित की। पुलाने इसको लेकर क्या कुछ कहा, आईए हम आपको वो सुनाते हैं। आपको लगता है कि मेल मेरे जमा हो गया इसमें। उससे पता लग जिया गया या तो पेन होगा है, सुनने में उसको तक्रीब होगी। तो तुरहने डॉक्टर से संपर्क करें वो और उनकी राय के अनुसारी जो भी बताते हैं। उसके हिसाब से काम करें। देखिए उससे होता कि इन चीज़ों से यह दो चीज़े होते हैं। या तो अगर सपोज मेल वगरे को नहीं है। या है तब भी एक तो कैनाल में चोट लगेगी जो बाहर का जो हमारे कान का हिस्सा होता है। कान का जो पर्दा जो में जो हमारे सुनने का एक अंग होता है। उसमें चोट लगेगी उसको डेमेज करेगा फटेगा। कि उसके बाद में कॉंप्लिकेशन क्या होंगे कि उसके बाद उपकना सुरू हो जाएगा उसके लापरवाही की वज़े से। फिर और ज्यादा तक्रीफ बढ़ सकती है। हुआ है। है चोट वाली तो मिल जाता है। और अबरेज मान के चलें तो महने में पांच केस तो मिल जाते हैं। सुझाओ है कि अगर कान से रिलेटेट कोई भी सम्मन्दिद होती है तो नाकान गला विसे सगी को दिखाए और उनके जो भी राय होते हैं उसे साफ से चले हो अगर आप भी अपने कान को साफ करते वक्त इन सबी चीजों का प्रियोग कर रहे हैं तो आप अपने लिए और अपने कान के लिए खत्रा मोल ले रहे हैं अगर आपको अपने कान को साफ रखना ही है तो आप अपने नजदेगी डॉक्टर से सलाम सुरा ले सकते हैं उत्रान के अर्मड़ा से मैं रोहित भहट लोकल एटिन के लिए